हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम एक चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है आवर होम, यानी हमारा घर। इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे? About a home, a shelter, about types of houses and rooms in the home and about कच्चा हाउसेस एंड पक्का houses. Now what do you mean by home? Home क्या होता है? होम एक शेल्टर होता है। शेल्टर क्या होता है? जो हमें किसी चीज़ से बचाता है, ठीक है। अगर हम बाहर जा रहे हैं, बारिश आ जाती है, हम क्या करते हैं? हम ट्री के नीचे चले जाते हैं, तो ट्री उस टाइम हमारे लिए क्या बन जाता है? एक शेल्टर बन जाता है, ठीक है। तो इसी तरीके से जो हमारा घर होता है वो भी एक शेल्टर का काम करता है। Our houses provide a shelter, क्योंकि वहाँ हम रह सकते हैं, वो हमें शेल्टर प्रोवाइड करता है। They protect us from heat, cold, rain, thieves and wild animals. और जो हमारा घर होता है वो हमें गर्मी से, सर्दी से, बारिश से, थीव्स यानी चोरों से एंड वाइल्ड एनिमल्स जंगली जानवरों से बचाता है। तो हम अपने घर में क्या फील करते हैं? सुरक्षित फील करते हैं। Fine. Do you know a house becomes a home when a family lives in it? अब एक घर क्या होता है? कोई भी घर बना हुआ है उसको हम कहेंगे ये हाउस है, लेकिन जब उस हाउस में हम रहना शुरू कर देते हैं, एक फैमिली रहने लग जाती है, तो वो हाउस से क्या बन जाता है? होम बन जाता है। ओके, मकान से क्या बन जाएगा? घर बन जाएगा। Fine. Now types of houses. Different people live in different types of houses. Look at some of the houses people build to live in. लोग जो हैं अलग-अलग टाइप के घरों में रहते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा ऐसे घरों में भी लोग रहते हैं जिसको कॉटेज कहते हैं, फ्लैट्स में भी रहते हैं लोग, बंगलों में भी रहते हैं। कुछ लोग होते हैं कारवा। कारवा क्या होता है? एक गाड़ी के साथ जो है वो लोग मूव करते रहते हैं, वो एक जगह पर नहीं रहते, तो उनके घरों को क्या कहते हैं? कारवास एंड हट। कुछ लोग झोपड़ियों में भी रहते हैं। And some people live in tent. कुछ लोग टेंट में रहते हैं, कुछ विला में रहते हैं, कुछ इग्लू, इग्लू जो स्नो वाले एरिया होते हैं वहाँ पर जो राउंड शेप, डोम शेप घर बने होते हैं उनको क्या कहते हैं? इग्लू। एंड कुछ लोग हाउस बोट में भी रहते हैं। ओके, जो कोस्टल एरियाज पर मोस्टली जो लोग होते हैं वो हाउस बोट में रहते हैं। Next is rooms in the home.
Our mother cooks food in the kitchen. We study in our study room. Okay अलग अलग घर में अलग अलग कमरे होते हैं जो अलग अलग चीज़ के लिए यूज़ होते हैं। जैसे कि किचन। किचन में क्या करते हैं? खाना बनाते हैं। हमारी जो मम्मी है वो कुक फ़ूड फ़ूड को कुक करती है, खाना बनाती है कहाँ पर? किचन में। Okay we study in our study room. Study room में हम क्या करते हैं? पढ़ाई करते हैं। We wash and bath in the bathroom. और हम नहाते हैं या हाथ अगर हमें धोने होते हैं तो हम कहाँ पर करते हैं वो? बाथरूम में। B A T H. Okay next is we take rest and sleep in a bedroom. और बेडरूम में क्या करते हैं? जब हम थक जाते हैं तो हम रेस्ट करते हैं और सो जाते हैं हमारे बेडरूम में। In a home the dining space is wide. हमारे घर में डाइनिंग स्पेस होती है बहुत बड़ी। We all eat together in the dining room. तो डाइनिंग रूम में हम क्या करते हैं? एक साथ बैठकर खाना खाते हैं। We have a beautiful drawing room. और हमारे घर में एक सुंदर सा ड्राइंग रूम भी होता है। ड्राइंग रूम में हम क्या करते हैं? हम अपने फ्रेंड्स के साथ बैठकर बात करते हैं। कोई भी अगर गेस्ट आता है उसको हम कहाँ बिठाते हैं? ड्राइंग रूम में बिठाता है। तो सबसे सुंदर जो है घर में वो क्या होता है? ड्राइंग रूम होता है। ओके, क्योंकि जो भी अननोन आता है, जो भी गेस्ट आते हैं, उनको सबसे पहले हम कहाँ बिठाते हैं? ड्राइंग रूम में। नेक्स्ट is कच्चा हाउसेज एंड पक्का हाउसेज। नाम से ही आपको पता लग रहा है, कच्चा हाउसेज जो कच्चे होते हैं, ठीक है, पक्का हाउसेज जो ब्रिक सीमेंट के बने होते हैं वो पक्का हाउसेज होते हैं। Tia and Sid live in a city. Tia और सिड जो हैं वो एक शहर में रहते हैं। They have their house in a tall building. उनका जो फ्लैट है, उनका जो घर है वो एक बड़ी सी बिल्डिंग में है। It is known as a multi storied building. और इसको क्या बोलते हैं? Multi storied building. Storey क्या होता है? एक स्टोरी, दो स्टोरी, तीन स्टोरी, यानी मंजिल। ओके, तो उनका घर किसमें है? मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग में है। It has many flats where people live with their families. और इसमें क्या होते हैं? बहुत सारे फ्लैट्स होते हैं जहाँ पर लोग अपनी फैमिली के साथ रहते हैं। A multi storey building is made from material such as bricks, cement, wood and stone. अब ये क्या होता है? बिल्डिंग जो है वो एक पक्का हाउस का एग्जाम्पल है, ठीक है। किसकी बनी होती है वो? Bricks, cement, wood and stone. By these materials a building is made strong. और इनसे जो बिल्डिंग है वो स्ट्रॉन्ग बन जाती है। We call such buildings as a pucca house. और इन चीज़ों का यूज़ करके जो भी बिल्डिंग बनती है, जो भी घर बनता है, उसको हम क्या कहते हैं? पक्का हाउस, क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं, ठीक है। Now not all the people live in such type of pucca houses. क्या सब लोग इसी टाइप के घरों में रहते हैं? नहीं। गांव में बहुत सारे जो लोग हैं वो कैसे घरों में रहते हैं? जो किसके बने होते हैं? मड, स्ट्रो Dry grass and canvas. Okay, इस तरीके के घरों में भी रहते हैं कुछ लोग। इनको क्या कहते हैं? हट्स कहते हैं। हट्स यानी झोपड़ी, ठीक है। और इन्हीं को क्या कहते हैं? कच्चा हाउस, क्योंकि ये इतने स्ट्रॉन्ग नहीं होते। Our home gives us comfort. हमारे घर में हमें आरामदायक फील होता है, कंफर्टेबल फील होता है। We should always keep it neat and clean. और हमें अपना घर जो है वो हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए। Here are some new words like what do you mean by home. Home क्या होता है? A place where one lives, जहाँ पर हम रहते हैं। सेकंड इज प्रोटेक्ट. प्रोटेक्ट मतलब कीप सेफ, सुरक्षित रखना। नेक्स्ट इज बेडरूम. बेडरूम एक रूम जिसमें हम सोते हैं या फिर रेस्ट करते हैं। Dining room, a place where people take their meal, जहाँ पर हम बैठकर डाइनिंग टेबल पर बैठकर क्या करते हैं? खाना खाते हैं, इसीलिए उसको क्या कहते हैं? Dining room. Okay, next is drawing room, a room where guest are received, जहाँ पर हम गेस्ट का वेलकम करते हैं, मेहमानों को बिठाते हैं, उसको क्या कहते हैं? Drawing room. Now let's recall the chapter. Our home protects us from heat, cold, rain, thieves and wild animals. There are many rooms in our home. We should always keep it neat and clean. Now this is the chapter. I hope बच्चों आपको ये चैप्टर समझ आया होगा और एक बार फिर से इसको रीड करेंगे। एक्सरसाइज की प्रैक्टिस आप खुद करेंगे।